नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अतुल और ये है Infinix Zero 30 5G। दोस्तों, अगर आपने इस फोन को परचेस किया है या अगर आप इसे परचेस करने वाले हो तो जैसे ही आप अपने फोन में सेटअप कंप्लीट करोगे उसके तुरंत बाद आपको चेंज करनी है ये 20 सेटिंग्स। इन सभी 20 सेटिंग्स को चेंज करना काफी जरूरी है आपके फोन के सेफ्टी, सिक्योरिटी, प्राइवेसी और प्रोडक्टिविटी के लिए। तो अगर आपको अपने फोन को बेहतर तरीके से यूज करना है तो आपको चेंज करनी है ये 20 सेटिंग्स। तो आइए दोस्तों, चेंज करते हैं इन सभी 20 सेटिंग्स को वन बाय वन। इस फोन में आपको मिलता है डबल टैप टू लॉक और डबल टैप टू ऑन का फीचर। अगर आप इस फीचर को अपने फोन में यूज करना चाहते हो तो आपको जाना है सेटिंग्स में, स्पेशल फंक्शन में, और यहाँ पे होगा एक्शन एंड जेस्चर, इसे ओपन कीजिए। और ये जो ऑप्शन है टैपिंग वेक, आपको इसे ओपन करके इसे ऑन करना है। आप इस फोन में यूट्यूब को बैकग्राउंड में प्ले कर सकते हो, मतलब कि अगर आपका फोन लॉक होता है, डिस्प्ले ऑफ होता है, फिर भी आपके फोन में यूट्यूब प्ले होता रहेगा बैकग्राउंड में। तो इसे इनेबल करने के लिए आपको जाना है सेटिंग्स में, स्पेशल फंक्शन में, और यहाँ पे होगा वीडियो असिस्टेंट, इसे ओपन कीजिए, वीडियो असिस्टेंट को ऑन कीजिए और यहाँ पे होगा यूट्यूब, ये ऑन होना चाहिए। अगर यहाँ पे आपको यूट्यूब शो नहीं करेगा तो आपको ऐड मोर पे टैप करना है और यहाँ पे शो होगा यूट्यूब, आपको इसे ऑन करना है। इसके बाद यूट्यूब को ओपन कीजिए, कोई भी मीडिया या सॉन्ग प्ले कीजिए और फिर आपको करना है स्वाइप एंड होल्ड, स्वाइप करके होल्ड कीजिए और यहाँ पे मिलेगा आपको ये पैनल जहाँ पे लिखा होगा प्ले इन द बैकग्राउंड, आपको इस ऑप्शन पे टैप करना है। तो आप देख सकते हो आपका फोन लॉक हो चुका है, डिस्प्ले ऑफ हो चुका है, फिर भी आपके फोन में यूट्यूब प्ले हो रहा है बैकग्राउंड में। आप इस फोन में बिना किसी ऐप को डाउनलोड किए व्हाट्सएप के डिलीट किए गए मैसेज को काफी आसानी से रीड कर सकते हो। तो उसके लिए आपको जाना है सेटिंग्स में, स्पेशल फंक्शन में, सोशल टर्बो में, और यहाँ पे होगा पिक मोड, इसे ओपन कीजिए, इनेबल पिक मोड पे टैप कीजिए। इसके बाद अगर आप देखोगे व्हाट्सएप में इस कॉन्टैक्ट ने इन मैसेज को डिलीट किया है, इन दो मैसेज को, मुझे नहीं पता है मैसेज क्या थे। तो अगर आपको ऐसे मैसेज को रीड करना हुआ तो आपको जाना होगा सेम पिक मोड के सेटिंग्स में, पिक मोड को ओपन कीजिए और यहाँ पे उस कॉन्टैक्ट का नाम होगा, टैप करके आप उसके मैसेज को कर सकते हो रीड इस तरीके से। तो जो भी डिलीट किए गए मैसेज थे आप उन्हें रीड कर पाओगे इस तरीके से टाइम के साथ। मान लीजिए आपका फोन लॉक है, लेकिन अगर फिर भी कोई चाहे तो आपके फोन में जो Control Center है उसे काफी इजीली एक्सेस कर सकता है। इतना नहीं, अगर वो चाहे तो किसी भी टॉगल को ऑन ऑफ कर सकता है इस तरीके से आप देख सकते हो। तो अगर आप चाहते हो जब आपका फोन लॉक होता है तब कोई भी इसे एक्सेस ना कर सके तो आप इसे लॉक स्क्रीन पे लॉक कर सकते हो। तो इसके लिए आपको जाना होगा सेटिंग्स में, नोटिफिकेशन में, मोर सेटिंग्स में, और यहाँ पे होगा swipe down on lock screen, इस पर टैप कीजिए और आपको इन दोनों को ऑफ करना है। इसके बाद अगर आपका फोन लॉक होगा, अगर कोई भी आएगा तो आपके फोन में जो Control Center है उसे एक्सेस नहीं कर पाएगा। आप देख सकते हो अब ये ब्लॉक हो चुका है। तो अगर आपको इसे एक्सेस करना हो तो आपको अपने फोन को अनलॉक करना पड़ेगा, तब भी आप इसे एक्सेस कर पाओगे इस तरीके से। अगर आपने अपने फोन में फेस अनलॉक को इनेबल किया होगा तो आपने गौर किया होगा, जब भी आप अपने फोन को फेस से स्कैन करके अनलॉक करते हो तो आपका फोन अनलॉक तो हो जाता है, लॉक भी खुल जाता है, लेकिन आपको एंड में करना होता है स्वाइप अप, तभी आप अपने फोन को यूज कर सकते हो।
लेकिन अगर आप चाहो तो बिना स्वाइप अप किए भी अपने फोन को अनलॉक कर सकते हो। आपको एंड में स्वाइप अप नहीं करना पड़ेगा, जिसे कहते हैं Direct Face Unlock. तो इसे इनेबल करने के लिए आपको जाना है सेटिंग्स में, पासवर्ड एंड सिक्योरिटी में, फेस अनलॉक पे टैप कीजिए और यहाँ पे होगा when phone unlock, इस पे टैप कीजिए और आपको सेट करना है अनलॉक डायरेक्टली पे, इस पे कीजिए सिलेक्शन। इसके बाद अगर मैं अपने फोन को फेस से स्कैन करके अनलॉक करूंगा तो मुझे एंड में स्वाइप अप नहीं करना पड़ेगा, मेरा फोन हो जाएगा डायरेक्ट अनलॉक। इस तरीके से आप देख सकते हो बिना स्वाइप अप किए। इस फोन में आपको मिलता है मैजिक रिंग का शानदार फीचर, जो आपको आईफोन में भी देखने मिलता है, जिसे कहते हैं डायनामिक आइलैंड। तो इसे इनेबल करने के लिए आपको जाना है सेटिंग्स में, स्पेशल फंक्शन में और यहाँ पे होगा मैजिक रिंग, आपको इस पे टैप करना है, आपको इसे ऑन करना है। और मैजिक रिंग कब कब काम करेगा तो यहाँ पे दी गई है कंडीशंस। तो अगर आप फेस अनलॉक करोगे तो आपको मिलेगा इस तरीके से मैजिक रिंग, आप देख सकते हो। इसके अलावा जब भी आप अपने कॉल को बैकग्राउंड में शिफ्ट करोगे, अपने फोन को चार्जिंग पे प्लग इन करोगे, अगर आपका फोन फुल्ली चार्ज हो जाता है और आपके फोन में अगर बैटरी लेवल 20% से नीचे जाता है तो आपको मिलेगी मैजिक रिंग पे नोटिफिकेशन। आप इस फोन में अपने सभी कॉल्स को ऑटोमेटिकली रिकॉर्ड कर सकते हो और वो भी बिना किसी अनाउंसमेंट के। मतलब कि जब आप कॉल रिकॉर्डिंग करोगे तो सामने वाले को पता नहीं चलेगा। तो इसे इनेबल करने के लिए आपको डायलर को ओपन करना है, जाना है सेटिंग्स में और यहाँ पे होगा Auto Record Calls, आपको इसे ऑन करना है। और आपको अगर अपने कॉल रिकॉर्डिंग के फाइल्स को एक्सेस करना हुआ तो आपको जाना है फाइल मैनेजर में, ब्राउज पे टैप कीजिए, my phone पे टैप कीजिए, स्टोरेज पे टैप कीजिए, फिर इसके बाद म्यूजिक और फिर फोन रिकॉर्ड आपको शो करेंगे आपके सारे कॉल रिकॉर्डिंग इस फोल्डर में। होम पेज पे अगर आप करोगे स्वाइप डाउन तो आपको मिलेगा ये क्विक सर्च का ऑप्शन। हालांकि मैं चाहता हूँ जब भी मैं अपने फोन के होम पेज पे स्वाइप डाउन करूँ तो मुझे Control Center शो करे, तो आप ऐसा भी इनेबल कर सकते हो। तो आपको होम पेज पे लॉन्ग टैप करना है, जाना है सेटिंग्स में और यहाँ पे होगा जेस्चर, इसे ओपन कीजिए, स्लाइड डाउन इस पर टैप कीजिए और आपको सेट करना है नोटिफिकेशन बार पे। इसके बाद होम पेज पे अगर मैं करूंगा स्वाइप डाउन तो मुझे मिलेगा Control Center, आपको स्वाइप करना है इस तरीके से इनके बीच में स्विच करने के लिए। जब भी आप किसी भी ऐप या वेबसाइट में लॉगिन करते हो तो आपको एंटर करना होता है पासवर्ड, लेकिन जैसे आप पासवर्ड को एंटर करते हो तो आपके पासवर्ड के लेटर कुछ मोमेंट के लिए शो करते हैं इस तरीके से। तो बगल में अगर कोई बैठा होगा तो जान पाएगा कि आपका पासवर्ड क्या है। तो अगर आप चाहते हो ऐसे लेटर शो ना करें तो आप इसे हाइड कर सकते हो हमेशा के लिए। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, प्राइवेसी में और नीचे होगा मोर का ऑप्शन, टैप कीजिए और इसमें है शो पासवर्ड, आपको इसे ऑफ करना है। इसके बाद अगर मैं पासवर्ड को करूंगा एंटर तो अब मुझे पासवर्ड के लेटर शो नहीं करेंगे, अब मुझे शो करेंगे केवल डॉट्स एंड डॉट्स। कई सारे ऐप्स ऐसे होते हैं जो डार्क मोड सपोर्ट नहीं करते, मतलब कि अगर आप अपने फोन में डार्क मोड को ऑन करोगे फिर भी जो ऐप्स होंगे डार्क मोड में शो नहीं करेंगे। जैसे कि बात करेंगे अमेजोन या फ्लिपकार्ट की, तो अमेजोन अभी भी लाइट मोड में शो कर रहा है। सेम तरीके से जो फ्लिपकार्ट है वो भी लाइट मोड में ही शो कर रहा है। दोनों ऐप डार्क मोड में शो नहीं कर रहे हैं। तो अगर आप चाहते हो सभी ऐप्स डार्क मोड सपोर्ट करें तो आप ऐसा भी इनेबल कर सकते हो। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, My phone में, और यहाँ पे होगा बिल्ड नंबर, आपको इस पर लगातार सेवन टाइम्स टैप करना है, सात बार, one two three four five six seven. फिर आपको बैक जाना है और यहाँ पे होगा नीचे सिस्टम और इसमें आपको मिलेगा नया ऑप्शन जो है डेवलपर ऑप्शंस, आपको इसे ओपन करना है। नीचे आइए और यहाँ पे आपको मिलेगा एक ऑप्शन जो है ओवर राइट फोर्स डार्क, आपको उस ऑप्शन को ऑन करना है। ये रहा ओवर राइट फोर्स डार्क, आपको इसे ऑन करना है। इसके बाद जो भी ऐप्स आपने ओपन किए थे उनको रिस्टार्ट कीजिए, क्लोज करके उन्हें फिर से ओपन कीजिए। जैसे कि अमेज़न, आप देखोगे अब यहाँ पे अमेज़न शो करेगा डार्क मोड में, पहले लाइट मोड में शो करता था। सेम तरीके से जो फ्लिपकार्ट है वो भी अब शो करेगा डार्क मोड में। इस फोन में आपको मिलता है Unlock Capture का शानदार फीचर, मतलब कि अगर कोई भी बंदा आपके फोन को अनलॉक करना चाहता है और अगर उसने दो बार गलत पिन या पासवर्ड को एंटर किया तो उसकी फोटो कैप्चर हो जाएगी और आप उसकी फोटो को देख पाओगे अपने फोन में। तो आप काफी इजीली जान पाओगे कि आपके फोन को किसने अनलॉक करना चाहा था। तो इस फीचर को इनेबल करने के लिए आपको जाना है सेटिंग्स में, पासवर्ड एंड सिक्योरिटी में, और यहाँ पे होगा मोबाइल एंटी थेफ्ट, इसे ओपन कीजिए और इसमें होगा Unlock Capture, इस पर टैप करके आपको इसे ऑन करना है। वाइल यूजिंग दी ऐप पे टैप कीजिए। तो मान लीजिए कोई बंदा आता है, मेरे फोन को अनलॉक करना चाहता है, दो बार गलत पासवर्ड पिन एंटर करता है तो उसकी फोटो कैप्चर हो जाएगी और जो भी फोटो कैप्चर होगी आपको शो करेंगी एआई गैलरी में। आप देख पाओगे फोटो यहाँ पे सेव हो चुकी है। मान लीजिए आपको किसी भी पेज में से या किसी भी फोटो में से जो टेक्स्ट है उसे कॉपी करना है तो कैसे करोगे? तो आपको उस फोटो या पेज पे दो फिंगर से लॉन्ग टैप करना है दो सेकंड के लिए इस तरीके से। फिर आपको मिलेगा एक एनिमेशन और फिर ये जो टेक्स्ट होगा इस तरीके से हो जाएगा एक्सट्रैक्ट। आपको फिर फुल टेक्स्ट मोड पे टैप करना है। सभी को आप कॉपी कर सकते हो एक साथ, इसे ट्रांसलेट भी कर सकते हो। अगर आपको कुछ पोर्शन को ही कॉपी करना है तो इस तरीके से आपको करना है सिलेक्ट ड्रैग करके। सेम तरीके से आप किसी भी पेज में से भी टेक्स्ट को कॉपी कर सकते हो। आपको दो फिंगर से लॉन्ग टैप करना है और फिर आपको मिलेगा इस तरीके से एनिमेशन और आप इस तरीके से फुल टेक्स्ट मोड में जाकर जो टेक्स्ट है उसे कॉपी कर पाओगे। तो इसे इनेबल करने के लिए आपको जाना है सेटिंग्स में, स्पेशल फंक्शन में, ऊपर में लिखा होगा एक्सप्लोर, आपको उस पर टैप करना है और यहाँ पे होगा स्मार्ट टच, इसे ओपन करके स्मार्ट टच को ऑन कीजिए। और आपको इस फीचर को कौन कौन से ऐप में यूज करना है तो यहाँ पे है सपोर्टेड ऐप्स का ऑप्शन, आपको टैप करना है। जिस किसी ऐप को आप ऑन करोगे उसी ऐप में ये फीचर काम करेगा। अगर आप उनमें से हो जो अपने फोन को ओवरनाइट चार्जिंग करते हैं, मतलब कि पूरी रात भर चार्जिंग करते हैं, तो आपके फोन में जो बैटरी है उससे नुकसान हो सकता है। तो अगर आप चाहते हो आपके फोन में बैटरी हेल्थ लंबे समय तक अच्छी रहे तो आपको इनेबल करना है एआई स्मार्ट चार्ज को। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, पावर मैराथन में, बैटरी सेटिंग्स में, और यहाँ पे होगा एआई स्मार्ट चार्ज, आपको इसे ऑन करना है। इसके अलावा अगर आप चाहते हो जब आपका फोन पूरी तरीके से चार्ज हो जाए तो आपको एक अलर्ट मिले, एक टोन बजे आपके फोन में, तो आप ऐसा भी इनेबल कर सकते हो, मतलब कि फुल चार्ज होने पे आपको मिलेगा एक साउंड। तो इसे इनेबल करने के लिए आपको बैक जाना है और यहाँ पे होगा Charging Completion Tone, इसे ऑन कीजिए।
तो टोन जब प्ले होगा उसका एडवांटेज ये होता है कि आप अपने फोन को बिना देखे समझ जाओगे कि आपका फोन फुल्ली चार्ज हो चुका है। जैसे कि आपको पता होगा जब भी आप डेटा प्लान रिचार्ज करते हो तो उसमें होती है डेली लिमिट, जैसे कि दिन का एक जीबी, टू जीबी या थ्री जीबी। तो अगर आपको अपने फोन में डेली डेटा लिमिट सेट करनी है, मतलब कि आज के दिन आपने कितना डेटा यूज किया है और कितना बचा है, आपको अगर जानना हुआ शॉर्टकट वे में तो आपको ओपन करना है Control Center को और यहाँ पे होगा इस तरीके से लिखा हुआ एम बी यूज टुडे, आपको इस पर टैप करना है। इसे ऑन कीजिए। मान लीजिए डेली लिमिट है मेरी टू जीबी, तो मैं यहाँ पे सेट करूंगा टू और यहाँ पे जीबी। फिर आपको बैक जाना है तो आप देखोगे कितना डेटा यूज हुआ है, लिमिट कितनी है और कितना यूज हुआ है आप यहाँ पे चेक कर पाओगे इस तरीके से। और जब भी आपकी लिमिट खत्म हो जाएगी तब आपको मिलेगा इस तरीके से रिमाइंडर। अगर आपको डेटा यूज नहीं करना है तो कैंसिल कीजिए, अगर आपको डेटा यूज करना है तो कीजिए टर्न ऑन। इस फोन में आपको मिलता है थ्री फिंगर स्क्रीनशॉट का फीचर, मतलब कि अगर आपको स्क्रीनशॉट को कैप्चर करना है तो थ्री फिंगर से कीजिए स्वाइप डाउन, इस तरीके से आपको मिलेगी ये स्क्रीनशॉट। अगर आपको पार्शियल स्क्रीनशॉट कैप्चर करना है तो कीजिए थ्री फिंगर से touch and hold, long press कीजिए इस तरीके से थ्री फिंगर से। फिर यहाँ पे आपको मिलेंगे तीन ऑप्शन, सर्कल के लिए, ये स्क्वायर के लिए और कोई भी फ्री शेप। तो आप यहाँ पे कोई भी शेप में स्क्रीनशॉट कैप्चर कर पाओगे। सेव करने के लिए सेव पे टैप कीजिए। लॉन्ग स्क्रीनशॉट कैप्चर करना हुआ तो आपको करना है थ्री फिंगर से स्वाइप डाउन और आपको मिलेगा यहाँ पे स्क्रॉल का बटन, टैप कीजिए। इस तरीके से आप लॉन्ग स्क्रीनशॉट कैप्चर कर पाओगे। स्वाइप डाउन कीजिए, फिर कीजिए डन। ये है आपकी लॉन्ग स्क्रीनशॉट। सेव करने के लिए सेव पे टैप कीजिए। अगर आपके फोन में ये फीचर काम नहीं कर रहा है तो आपको जाना है सेटिंग्स में, स्पेशल फंक्शन में, एक्शन एंड जेस्चर में और यहाँ पे होगा नीचे स्क्रीनशॉट, आपको इसे ओपन करना है और आपको इन दोनों को ऑन करना है, फुल स्क्रीन कैप्चर और पार्शियल स्क्रीनशॉट। मान लीजिए आपका फोन लॉक है, डिस्प्ले ऑफ है और ऐसे में अगर आपको जल्दी से अपने फोन में कैमरा या टॉर्च को लॉन्च करना हुआ तो कैसे करोगे, तो उसके लिए आपको इनेबल करने हैं दो शॉर्टकट्स। तो इसके लिए आपको जाना है सेटिंग्स में, स्पेशल फंक्शन में, एक्शन एंड जेस्चर में, क्विक स्टार्ट में। क्विक स्टार्ट को ओपन कीजिए और यहाँ पे होगा ओ का ऑप्शन, इसे ऑन कीजिए, नन पे टैप कीजिए, टॉगल और आपको सेट करना है फ्लैश लाइट पे। तो मान लीजिए आपके फोन में डिस्प्ले ऑफ है, ऐसे में अगर आपको जल्दी से कैमरा लॉन्च करना हो तो आपको ड्रॉ करना है सी, आपके फोन में ओपन होगा कैमरा। अगर आपको टॉर्च को ऑन करना है तो ड्रॉ कीजिए ओ, अगर आपको ऑफ करना है तो फिर से ड्रॉ कीजिए ओ। इस फोन में आपको मिलता है ड्यूल ऐप का फीचर, मतलब कि आप एक ही ऐप को दो अलग अलग प्रोफाइल के साथ यूज कर पाओगे। तो इसे इनेबल करने के लिए आपको जाना है सेटिंग्स में, स्पेशल फंक्शन में, एक्स क्लोन में और यहाँ पे आपको शो करेंगे वो सभी ऐप्स जो आप ड्यूल ऐप में यूज कर पाओगे। तो आपको जिन किसी ऐप्स को यूज करना है ड्यूल ऐप में आपको उन्हें ऑन करना है इस तरीके से, जैसे कि मुझे यूज करना है व्हाट्सएप को, इंस्टाग्राम को और स्नैपचैट को, तो मैं उन्हें ऑन करूंगा। तो जैसे आप होम पेज पे जाओगे आपको शो करेंगे आपके डुअल ऐप्स। सेम तरीके से अगर आप ऐप ड्रॉअर को एक्सेस करोगे तो यहाँ पे भी आपको शो करेंगे दो व्हाट्सएप, दो इंस्टाग्राम और दो स्नैपचैट। इस फोन में आपको मिलता है साइड बार का फीचर जिसे कहते हैं स्मार्ट पैनल। जैसे कि अगर आप एज से करोगे स्वाइप एंड होल्ड, स्वाइप करके होल्ड करोगे तो आपको यहाँ पे शो करेगा ये एज पैनल, जहाँ पे आपको अलग अलग शॉर्टकट और जो ऐप से शो करेंगे। हालांकि आप इसे अपने हिसाब से चेंज भी कर सकते हो। तो आपको एडिट पे टैप करना है। यहाँ पे आपको शो करेंगे दो सेक्शंस, ऐप्स के लिए, टूल्स के लिए। अगर आपको इनमें से किसी को भी निकालना हुआ तो माइनस के साइन पे टैप करके आप उसे रिमूव कर सकते हो। ऐड करने के लिए इस तरीके से उसे ऐड कीजिए, ऐप्स को भी आप ऐड कर पाओगे। डन कीजिए। इतना ही नहीं, आप यहाँ पे वॉल्यूम स्लाइडर को भी इनेबल कर पाओगे, मतलब कि आपको वॉल्यूम को एडजस्ट करने के लिए इन बटन पे प्रेस नहीं करना होगा। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, स्पेशल फंक्शन में, स्मार्ट पैनल में, और आपको यहाँ पे मिलेगा ऑप्शन वॉल्यूम स्लाइडर, आपको इसे ऑन करना है। तो आपको अब यहाँ पे वॉल्यूम कंट्रोल भी मिल जाएगा, आप यहाँ से वॉल्यूम को एडजस्ट कर पाओगे। और जो भी ऐप्स यहाँ पे शो कर रहे हैं, अगर आप उस पर टैप करोगे तो ओपन होगा इस तरीके से फ्लोटिंग विंडो में। अगर आप उस ऐप को इस तरीके से होल्ड करके करोगे ऊपर या नीचे तो ये ओपन होगा स्प्लिट विंडो में। किसी भी ऐप को फ्लोटिंग विंडो में ओपन करना काफी आसान है, बस आपको करना है थ्री फिंगर से स्वाइप अप। जैसे कि मान लेते मुझे इसे ओपन करना है फ्लोटिंग विंडो में, तो मैं करूंगा थ्री फिंगर से स्वाइप अप। आप देखोगे ये जो ऐप है ओपन हो चुका है फ्लोटिंग विंडो में। आप इसे अपने हिसाब से टैप करके इसकी साइज भी चेंज कर सकते हो, इसे मूव कर सकते हो जहाँ पे है वहाँ पे। तो इसे इनेबल करने के लिए आपको जाना है सेटिंग्स में, स्पेशल फंक्शन में, लाइटनिंग मल्टी विंडो में, और आपको इस ऑप्शन को ऑन करना है swipe up with three fingers. आप इस फ्लोटिंग विंडो को मिनिमाइज भी कर सकते हो, आपको करना है ड्रैग कॉर्नर में इस तरीके से। आप देखोगे ये हो चुका है मिनिमाइज। आप इसे जहाँ पे वहाँ पे प्लेस भी कर सकते हो इस तरीके से, और आप इस पे लॉन्ग टैप करके ड्रैग करोगे यहाँ पे बिन में तो आप इसे रिमूव भी कर पाओगे। दोस्तों तो ये थी वो ट्वेंटी सेटिंग्स जिन्हें आपको चेंज करना था आपके Infinix zero thirty five G में। इसके बाद आप काफी अच्छे से अपने फोन को यूज कर पाओगे। अगर आपको कोई भी सवाल हो तो आप हमें पूछ सकते हो। आप मुझे इंस्टाग्राम पे या फिर ट्विटर यानी कि एक्स ऐप पे भी मैसेज कर सकते हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।